इस वीडियो में बात करते हैं यार एवरीथिंग अबाउट Commerce Stream की क्या मेन सब्जेक्ट है, क्या ऑप्शनल सब्जेक्ट है, क्या कॉम्बिनेशन बन सकता है पांच सब्जेक्ट और छह सब्जेक्ट का, बेस्ट बुक्स कौन सी है Commerce के लिए, why maths required for commerce students, क्यों मतलब मैथ्स क्यों चाहिए यार, ये बहुत सारे स्टूडेंट्स का कंफ्यूजन है, और फिर फ्यूचर स्कोप क्या है Commerce में, तो एक एक पॉइंट पे यार सीरियल वाइज बात करते हैं, ठीक है। देखो सबसे पहले तो मेन सब्जेक्ट यार होता है हमारा इंग्लिश तो चाहिए ही चाहिए, अकाउंट्स, बीएसटी, इको, ये चार पेपर हो गए। ऑप्शनल सब्जेक्ट तुम्हारे पास क्या क्या मिल सकता है, तुम मैथ्स ले सकते हो, आईपी ले सकते हो, कंप्यूटर साइंस ले सकते हो, physical education, fine arts, legal studies जो तुम्हारे स्कूल में ऑप्शनल में अवेलेबल हो। अब देखो कॉम्बिनेशन क्या बन सकता है कि तुम मैथ्स लेना चाहते हो कि मैथ्स नहीं लेना चाहते हो। अगर तुम मैथ्स लेना चाहते हो तो वहां भी तुम्हारे पास दो ऑप्शन है, और मैथ्स नहीं लेना चाहते हो दो रास्ते हैं, ठीक है। अगर तुम मैथ्स लेना चाहते हो तो अब तुम्हें स्कूल में पांच सब्जेक्ट मिल रहे हैं कि छह सब्जेक्ट मिल रहे हैं उस पर डिपेंड करता है। तो अगर पांच सब्जेक्ट मिल रहे हैं तब तो ये चार सब्जेक्ट तो फिक्स हो गए यार, ये चार पेपर तो तुम्हें लेने ही लेने हैं, ये चार सब्जेक्ट तो पांचवा फिर मैथ्स बचा और तुम्हारे पास कोई ऑप्शन नहीं है। और अगर तुम्हें छह सब्जेक्ट मिल रहे हैं तो ये चार सब्जेक्ट तो फिक्स हो गया, तुम एक मैथ्स ले सकते हो और एक साथ में पी या फाइन आर्ट्स कोई सा भी ले सकते हो। तो ये सबसे सुपर प्लस पॉइंट, सबसे प्लस पॉइंट इसी का है, ठीक है। बाकी इसका प्लस पॉइंट क्या है कि इसमें मैथ्स भी हो गया तुम्हारा और एक ऑप्शनल सब्जेक्ट भी हो गया। इससे क्या है कि अगर कोई बच्चा थोड़ा सा उतना मैथ्स में उसको अपने ऊपर कॉन्फिडेंस नहीं है, उसे लग रहा है कि कुछ भी हो सकता है, तो यार अगर तुम मैथ्स में फेल भी हो जाते हो तो फिजिकल एजुकेशन के मार्क्स जुड़ जाएंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और मैथ्स में भी पास हो गए, फिजिकल एजुकेशन में पास हो गए, तो जिसमें ज़्यादा मार्क्स आएंगे वो मार्क्स जुड़ जाएंगे। तो इससे क्या होगा, तुम्हारा ट्वेल्थ में मैथ्स Commerce के साथ मैथ्स का मैथ्स भी हो गया और टेंशन भी खत्म हो गई कि यार पास फेल का क्या होगा, ज़्यादा मार्क्स आएंगे कम आएंगे, तो ये सबसे बेस्ट है। लेकिन तुम मैथ्स लेना चाहते हो लेकिन स्कूल वाले सिर्फ पांच सब्जेक्ट दे रहे हैं, तब फिर यहाँ पे लफड़े वाली बात है कि अगर तुम्हारा मैथ्स उतना अच्छा नहीं है और तुम मैथ्स करना भी चाहते हो, Commerce के साथ मैथ्स रखना भी चाहते हो, और अगर मार्क्स गड़बड़ आ गए तो पूरा तुम्हारा स्कोर खराब हो जाएगा, ठीक है। तो ये सबसे यार वर्स्ट केस ये है। लेकिन अगर तुम मैथ्स में अच्छे हो तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं यार, तब तो कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। अगर तुम मैथ्स लेना नहीं चाहते हो तब तो ये चार सब्जेक्ट फिक्स हो गए, उसके बाद ऑप्शनल सब्जेक्ट में से कोई सा भी एक ले लो, और छह सब्जेक्ट लेना चाहते हो तो भी ये चार सब्जेक्ट फिक्स हो गए, एक तुम आईपी और सीएस ले सकते हो और एक और कोई भी ले सकते हो, ठीक है। तो ये हो गया। इसके बाद बात करते हैं बेस्ट बुक्स की। तो यार ऑल इंडिया जो बेस्ट बुक चलती है अकाउंटेंसी की, टी एस ग्रीवाल, डी के गोयल, ये मेन दो मेजर बुक है, ठीक है। इसके अलावा और भी बहुत सारी बुक है, लेकिन ये जो बेस्ट बुक टी एस ग्रीवाल हमारे टाइम से चली आ रही है यार, हमने भी इसी किताब से पढ़ाई की हुई है और भी है ये। लेकिन अब डिपेंड करता है कि मान लो स्कूल में टी एस चल रही है और ट्यूशन जहाँ तुम पढ़ रहे हो वहाँ डी के चल रही है, तुम्हें दोनों बुक्स लेनी पड़ेगी, या जो भी तुम्हारे ट्यूशन टीचर पढ़ा रहे हैं वो जो बुक रिकमेंड करेंगे तुम्हें वही बुक लेनी पड़ेगी, ठीक है। तुम्हारा तुम्हारी चॉइस नहीं चलेगी यार, ठीक है। बीएसटी इको के लिए संदीप गर्ग की बुक आती है, वीके पब्लिकेशन की बुक आती है, बेस्ट बुक है यार, बेस्ट लैंग्वेज इसकी। मैथ्स के लिए तुम एनसीईआरटी, आरएस अग्रवाल, आरडी शर्मा कोई सा भी बुक फॉलो कर सकते हो। हाँ, Commerce के लिए यार तुम्हें आरडी शर्मा के मैथ्स की उतनी डेप्थ में जाने की जरूरत नहीं है, तुम सिर्फ आरडी शर्मा के एग्जाम्पल एग्जाम्पल भी बना लोगे तो भी चलेगा, आरएस भी काफ़ी है, एनसीईआरटी भी काफ़ी है, ठीक है। तो तुम अपने लेवल, तुम्हारा जो भी लेवल है तुम अपने लेवल के हिसाब से डिसाइड कर सकते हो कि तुम्हें क्या पढ़ना ठीक रहेगा। बात करें कंप्यूटर साइंस और आईपी के लिए तो यार सुमिता अरोड़ा की बेस्ट बुक है, ठीक है, तुम इसको रिकमेंड कर सकते हो या जो भी तुम्हारे टीचर तुम्हें रिकमेंड करे वो तुम ले सकते हो। अब आता है सबसे मेन क्वेश्चन यार कि मैथ्स क्यों जरूरी, why maths required for commerce student. तो ये सबसे यार सबसे मेन है कि क्यों चाहिए यार मैथ्स, मतलब कॉमर्स के लिए मैथ्स क्यों चाहिए। तो ये है सबसे मेन रीजन यार कि मान लो तुम साइंस करना नहीं चाहते हो, ठीक है, तुम्हें लग रहा है कि तुमसे साइंस नहीं होगा, तुम्हें फिजिक्स केमिस्ट्री में उतना इंटरेस्ट नहीं है और कॉमर्स तुम्हें मजबूरी में लेनी पड़ रही, कॉमर्स भी तुम नहीं करना चाहते हो, तुम जाना चाहते हो कंप्यूटर के फील्ड में, कंप्यूटर के वर्ल्ड में जाना चाहते हो, लेकिन यार हमारे पास टेंथ के बाद कोई स्ट्रीम ही, कंप्यूटर स्ट्रीम कोई है ही नहीं, आर्ट्स कॉमर्स साइंस तीन ही है, कोई बच्चा भी ये सब तीनों नहीं करना चाहता, वो क्या करे, क्योंकि future is computer, computer future है यार। कोई बच्चा कंप्यूटर के वर्ल्ड में जाना चाहता है तो वो क्या करे यार, वो साइंस करना नहीं चाहता, उसे लग रहा है फिजिक्स केमिस्ट्री उससे होगा नहीं, तो भाई ये बेस्ट ऑप्शन है, बीसीए एमसीए तुम कर सकते हो, कॉमर्स के बाद बच्चा बीसीए एमसीए कर सकता है, ठीक है। तो इसमें यार पूछा जाता है कि बीसीए एमसीए तुम जब करने जाओगे तो ट्वेल्थ में मैथ्स होनी चाहिए, तो ये है मेन रीज़न कि यार ट्वेल्थ में मैथ्स क्यों लें। और अगर अदरवाइज तुम्हें सिर्फ सीए करना है, सीएमए करना है, जो अभी आगे मैं बताने वाला हूँ, जिसे पहले से पता है, जैसे सीए, सीएमए, बीकॉम ये सब करना है, तो उसके लिए यार मैथ्स की कोई ज़रूरत नहीं है। तुम कंप्यूटर वर्ल्ड में जाना चाहते हो तो भाई ये रास्ता तुम्हारा फिर बंद हो जाएगा अगर तुमने ट्वेल्थ में मैथ्स नहीं ली तो, ठीक है। अब ऐसा भी नहीं है कि सारे कॉलेजेस बिना मैथ्स के नहीं देंगे, बीसीए एमसीए मिल जाएगी, लेकिन यार मतलब जो टॉप लेवल के जो भी बढ़िया कॉलेजेस हैं वहाँ पे तुम्हें बीसीए एमसीए बिना मैथ्स के नहीं मिलेगी। तो ट्वेल्व में तुम्हारा अगर मैथ्स है तो तुम्हारा ये कंप्यूटर का वर्ल्ड पूरा रास्ता तुम्हारे लिए खुला हुआ है, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अच्छा, उसके बाद इकोनॉमिक्स ऑनर्स, बहुत सारे टॉप लेवल के जो कॉलेज इकोनॉमिक्स ऑनर्स के लिए बोलते हैं कि ट्वेल्थ में मैथ्स होना ज़रूरी है, तो फिर यहाँ तुम फंस जाओगे। स्टैटिस्टिक्स ऑनर्स के लिए तुम्हारे ट्वेल्थ में मैथ्स होनी चाहिए, तो वो तुम्हें नहीं तो स्टैटिस्टिक्स ऑनर्स नहीं मिलेगा, यहाँ तुम फंस जाओगे, ठीक है। बीबीए एमबीए के लिए कुछ टॉप लेवल के जो कॉलेजेस होते हैं वो ट्वेल्थ में मैथ्स मांगते हैं, वहाँ ट्वेल्थ में मैथ्स कंपलसरी है, वहाँ तुम फंस जाओगे, ठीक है। अभी तुम्हें भी नहीं पता यार कि तुम आगे चल के क्या करोगे, ठीक है। और अगर मैथ्स नहीं है, मान लो अब आगे चल के तुम्हें तुम्हारी पढ़ाई में बहुत अच्छे हो जाते हो, ठीक है, और अब तुम एमबीए करना चाहते हो लेकिन तुमने ट्वेल्थ में मैथ्स नहीं रखी थी, अब तुम्हारे पास रास्ते बंद है, जो तुम्हारा फेवरेट कॉलेज होगा मान लो तुम उसमें नहीं जा पाओगे, तो इसलिए मैथ्स ज़रूरी है। हाँ, जो सी ए, सी ए का जो हवा है, सी ए के लिए यार कहीं मैथ्स नहीं चाहिए। सी ए कभी नहीं बोलता है कि तुम्हारे ट्वेल्थ में मैथ्स होने चाहिए, ठीक है। बी सी ए बोलता है कि तुम्हारे ट्वेल्थ में मैथ्स होने चाहिए, सी ए नहीं बोलता है कि ट्वेल्थ में मैथ्स होने चाहिए। लेकिन सी ए का जो पहले सी पी टी बोलते थे, अब उसी एग्जाम का नाम है फाउंडेशन, जो एंट्री लेवल एग्जाम है सी ए फाउंडेशन, उसमें वो यार मैथ्स पूछता है, पूरी क्लास एट नाइन टेन इलेवन twelve की मैथ्स पूछता है। तो ये मैथ्स तुम साइड से पढ़ के दे सकते हो। तो अगर तुम्हारा एम है कि सिर्फ सीए ही करना, एकदम डिसाइडेड है, घर में बहुत सारे लोग पहले से सीए किए हुए, तुम्हें सीए लाइन में जाना है तो ट्वेल्व मैथ्स होने की जरूरत नहीं है, साइड से पढ़ लेना, ठीक है। लेकिन बीसीए एमसीए के लिए भैया तुम्हारा रास्ता बंद हो जाएगा अगर तुम्हारे ट्वेल्थ में मैथ्स नहीं है तो। तो ये मेन रीजन है कि मैथ्स क्यों रखना चाहिए, ठीक है। स्टैट्स ऑनर्स के बाद तुम अगर एक्चुरियल साइंस में जाना चाहते हो तो फिर तुम्हें यार मैथ्स होनी चाहिए। तो मैथ्स से तो यार तुम्हारे पास बहुत सारे रास्ते खुले हुए हैं, ठीक है। अच्छा, इसके बाद आते हैं आप देखो कि Future Scope क्या है यार कॉमर्स की लाइन में। तो जनरली दिमाग, बच्चों के दिमाग में क्या होता है कि सिर्फ C A, C W A, B com ये सब कर सकते हैं। नहीं भाई, बहुत सारे रास्ते हैं, बहुत सारे रास्ते यार, ठीक है। आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस सभी बंदों के लिए हैं। मतलब जैसे जो पीसीएम लेता है तो उसके पास एक प्रॉपर बीटेक वो बंदा कर सकता है, ठीक है, स्पेशली इंजीनियरिंग। तो कॉमर्स के बच्चे बीटेक नहीं कर सकते हैं, लेकिन उसके इक्विवेलेंट जा सकते हैं, वो भी बीसीए एमसीए कर सकते हैं, ठीक है। कंप्यूटर वर्ल्ड में वो बच्चे भी जा सकते हैं जो कॉमर्स लिए हुए हैं, ठीक है। बस साथ में ट्वेल्थ में मैथ्स होना चाहिए, ठीक है। तो एक एक पॉइंट पे बात करते हैं। देखो सीए कर सकते हो तुम, सीएमए कर सकते हो। पहले इसका नाम था आईसीडब्ल्यूए के नाम से जिसको जाना जाता था, अब इसको सीएमए बोलते हैं, सीएस कर सकते हैं, ठीक है। टॉप लेवल पे आ गए Commerce Stream के तीन टॉप लेवल कोर्सेज हैं, ठीक है। अब यार एक एक को सबको डिटेल में बताना, एक एक के ऊपर एक एक घंटे की वीडियो बन जाएगी यार, तो इसको यहाँ पे एक्सप्लेन करना पॉसिबल है। मैं तुम्हें ये बता देना हूँ कि क्या क्या ऑप्शन है, मतलब तुम अब एक एक के ऊपर अगर गूगल पे सर्च करोगे यार अथा इन्फॉर्मेशन तुम्हें मिल जाएगी, ठीक है। बीकॉम कर सकते हो तुम, एमकॉम कर सकते हो। अब यहाँ पे एक पॉइंट है कि बीकॉम ऑनर्स जो होता है, कुछ जो टॉप कॉलेज का, जैसे डीयू में अगर तुम जाना चाहते हो बीकॉम ऑनर्स जो होता है, तो बीकॉम ऑनर्स के लिए वो तुमसे मांगेंगे ट्वेल्व में मैथ्स होना चाहिए। तो अगर ट्वेल्व में मैथ्स नहीं है तो तुम बीकॉम ऑनर्स नहीं कर पाओगे, सिंपल प्लेन बीकॉम कर सकते हो, ठीक है। तो फिर वहां तुम फंस जाओगे बीकॉम ऑनर्स के लिए मैथ्स चाहिए ट्वेल्थ में, ठीक है। फिर बीकॉम के बाद तुम एमकॉम कर सकते हो, बीकॉम के बाद एमबीए कर सकते हो, बीबीए करके एमबीए कर सकते हो। तो मेरा इससे पर्सनल सजेशन है कि बीकॉम के बाद एमबीए करो, बीबीए मत करो। बीबीए क्यों भाई, बीकॉम कम पैसे में हो जाता है और बीबीए में यार कुछ तुम्हें ऐसा स्पेशल अलग से सीखने को नहीं मिलेगा, लेकिन बीबीए में फीस तुम्हारी बहुत ज़्यादा, तीन साल की यार फीस बहुत ज़्यादा लग जाएगी और वैसा कुछ है नहीं, तो ज़्यादा बेटर है बीकॉम कर लो, उसके बाद तुम एमबीए करो और बीकॉम के साथ एमबीए की एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी करो, ठीक है। अगर आगे तुम्हें एमबीए करना है तो। होटल मैनेजमेंट एक रास्ता है यार, जो बच्चे बहुत ज़्यादा एकेडमिक्स में स्ट्रांग नहीं है, मतलब अब यार ज़बरदस्ती जान थोड़ी दे दोगे यार, अब पढ़ाई नहीं पढ़ने पड़ रही दिमाग में तो जान तो दोगे नहीं, तो और भी रास्ते क्या क्या है, होटल मैनेजमेंट कर सकते हो, ठीक है। एसएससी ये सबसे ज़बरदस्त रास्ता है। देखो जितने भी गवर्नमेंट एग्जाम तुम देखो एक प्राइवेट सेक्टर में देखते हो, उसके बाद जो भी गवर्नमेंट ऑफिस में जो भी बंदा बैठा हुआ है गवर्नमेंट में, उसका रास्ता यहीं से जाता है। एसएससी का एक एग्जाम होता है, ये होता है ट्वेल्थ लेवल, टेंथ लेवल पे भी होता है, ट्वेल्थ लेवल पे भी होता है और ग्रेजुएशन के लेवल पे भी होता है, ठीक है। जो ग्रेजुएशन के लेवल पे होता है, ग्रेजुएशन के लेवल पे तुम अगर ये एग्जाम क्लियर करते हो तो यार इसके अंदर मतलब बहुत सारे फिर मतलब पोस्ट हैं, ठीक है। अगर तुम इस एग्जाम को क्लियर कर लेते हो तो बहुत सारे पोस्ट है, तुम कहीं भी जा सकते हो, या ट्वेल्थ लेवल पे भी एसएससी को क्लियर कर सकते हो तो भी बहुत सारे पोस्ट है, और टेंथ लेवल पे भी बहुत सारे पोस्ट है, ठीक है। तो ये गवर्नमेंट जॉब में जाने का सबसे बेस्ट रास्ता है, ठीक है। मतलब ये मतलब जो भी बच्चा है एकेडमिक्स में जिसको उतना आगे का कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो तुम साथ में इस इसकी तैयारी कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद बैंकिंग में तुम जा सकते हो, रेलवे की तैयारी कर सकते हो। हाँ भाई, आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस कोई भी बंदा ये सब बैंकिंग, रेलवे, एसएससी की तैयारी कर सकता है, होटल मैनेजमेंट कोई भी कर सकता है, ठीक है। इसके बाद तुम सिविल सर्विसेज में जा सकते हो। सिविल सर्विसेज मतलब यार यूपीएससी का एग्जाम हो गया, ऐसा नहीं कि सिर्फ साइंस वाले बंदे या आर्ट्स वाले बंदे दे सकते हैं। सिविल सर्विस का एग्जाम कोई भी आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस कोई भी बंदा दे सकता है। सबका अपना प्लस पॉइंट और माइनस पॉइंट है। देखो सिविल सर्विसेज की यूपीएससी, एक तो यूपीएससी हो गया यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, उसके बाद हर एक स्टेट का अपना होता है।
झारखंड का, बिहार का, यूपी का, महाराष्ट्र का, ठीक है, हर एक स्टेट का एक अपना पब्लिक सर्विस कमीशन होता है और एक हो गया यूपीएससी, ठीक है। तुम इसके एग्जाम की तैयारी कर सकते हो। अब देखो आर्ट्स कॉमर्स साइंस का बंदा है तो जो सिविल सर्विस की जो तैयारी होती है, कुछ पेपर सबके लिए सेम है, चाहे तुमने आर्ट्स पढ़ा है, कॉमर्स पढ़ा है, साइंस पढ़ा है, कुछ पेपर सभी बच्चों को देने पड़ेंगे और कुछ इसमें सेलेक्ट करने को ऑप्शनल पेपर होते हैं, ठीक है। तो अब अगर तुमने कॉमर्स पढ़ा हुआ है तो तुम कॉमर्स का अपना ऑप्शनल पेपर चुनोगे, अगर कोई साइंस का बंदा है तो यहाँ पे वो अपना ऑप्शनल फिजिक्स चुनेगा या मैथ्स चुनेगा, कोई आर्ट्स का बंदा है तो वो ज्योग्राफी चुनेगा, पॉलिटिकल साइंस चुनेगा, तो वो अपना ऑप्शनल पेपर सेलेक्ट करेगा, ठीक है। इसके बाद तुम डिफेंस में भी जा सकते हो, एयरफोर्स, आर्मी, नेवी, किसी में भी जा सकते हो। ऐसा नहीं कि सिर्फ साइंस वाला बंदा ही जा सकता है। साइंस वाला बंदा जाएगा तो टेक्निकल, उसको टेक्निकल डिपार्टमेंट मिलेगा। तुम कॉमर्स से जाओगे तो तुम्हें क्लरिकल वर्क मिलेगा, ठीक है। तो मतलब कॉमर्स, आर्ट्स, साइंस सबके लिए इसमें ऑप्शंस हैं, ठीक है। आर्ट्स वाले के लिए उतना मेरे को नहीं जानकारी है, लेकिन कॉमर्स वाला जा सकता है। साइंस वाले के लिए तो ओपन रास्ता है, वो एनडीए का एग्जाम दे के जा सकता है और इंटरनल प्रमोशन होती रहती है। या फिर तुम कॉमर्स वाला जाएगा तो उसको क्लरिकल डिपार्टमेंट मिलेगा, उसको टेक्निकल डिपार्टमेंट नहीं मिलेगा, ठीक है। तुम डिटेल सर्च करोगे गूगल पे मिल जाएगा। मर्चेंट नेवी में जा सकता है कोई भी, आर्ट्स कॉमर्स साइंस का बंदा कोई भी जा सकता है, ठीक है। इसमें बहुत ज़्यादा मिलता है कैश, लेकिन <laughs> छः छः महीने पता चलेगा तुम्हें नाव पे ही रहना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद तुम मास कॉम और जर्नलिज्म में भी जा सकते हो। अभी यार काफ़ी ये सेक्टर बूम पे है, जो फ्यूचर इसका है, ठीक है। मास कम्युनिकेशन, जर्नलिज्म, इसको इंडिविजुअल तुम सर्च कर लेना कि क्या कॉलेजेस है, क्या टॉप कॉलेजेस है, कैसे इसमें जा सकते हैं, सारा कुछ हर एक का, हर एक कोई तुम किसी भी फील्ड में जाना चाहते हो सबका अपना एंट्रेंस एग्जाम होता है, तुम्हें वो एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ेगा। देखो ये है यार फ्यूचर में ये भी काफ़ी बूम पे, सिनेमेटोग्राफी देख रहे हो, जो वर्ल्ड है खाली वीडियो, खाली हर जगह वीडियोस बन रही है, तो भाई तुम्हें मतलब वीडियो फोटोग्राफी, तो ये भी एक अच्छा ऑप्शन है। अगर तुम्हें एकेडमिक्स में उतना मन नहीं लगता है तो ये रास्ता भी यार काफ़ी अच्छा है, तुम इस पर गूगल कर सकते हो, ठीक है। फैशन डिजाइनिंग कर सकते हो, इंटीरियर डिजाइनिंग कर सकते हो, स्टैट्स ऑनर्स कर सकते हो, मैथ्स से ही लेकिन, ठीक है। स्टैट्स ऑनर्स करके आगे तुम एक्चुरियल साइंस में जा सकते हो। एक्चुरियल साइंस क्या होता है तो भाई जितने भी ये इंश्योरेंस सेक्टर है उसमें जरूरत पड़ती है यार एक्चुरियल साइंस के बंदे की, ठीक है। इकोनॉमिक्स ऑनर्स में जा सकते हो, टीचिंग में जा सकते हो, ठीक है। फिर आगे तुम्हें बीएड का एग्जाम क्लियर करना होगा। अपना स्टार्टअप कर सकते हो यार, कोई ज़रूरी नहीं कि तुम जॉब के चक्कर में पढ़ाई करो, अपना स्टार्टअप अगर तुम्हारे दिमाग में कुछ आइडिया चुलबुला रहा है तो तुम अपना कुछ सोच सकते हो, ठीक है। आगे B C M C A कर सकते हो, पूरा कंप्यूटर का लाइन यहाँ से तुम्हारे लिए खुल जाता है, ठीक है। ऐसा नहीं कि साइंस करके तुम बीटेक करोगे तो भी नहीं, तुम एमसीए करके भी उस रास्ते में जा सकते हो। जो बंदा बीटेक करता है, बीटेक में चार साल में यार इतने पेपर पढ़ाए जाते हैं कि एट द एंड ऑफ बच्चा जब बीटेक करके निकलता है उसे कुछ भी ठीक से नहीं आता है। यार इतना चार साल में यार इतने पेपर, इतने पेपर पढ़ाए जाते हैं, फिर नंबर ऑफ पेपर्स बहुत ज़्यादा होते हैं, नंबर ऑफ सब्जेक्ट्स बहुत ज़्यादा होते हैं, तो किसी भी जो बच्चा बीटेक करता है एक सब्जेक्ट को बहुत डिटेल में नहीं कर पाता है, ठीक है। तो यहाँ पे तुम B C A M C A कर सकते हो, तो कोई कमी नहीं है कि तुम B C A M C A के रास्ते में इक्विवेलेंट है, तुम साइंस के बराबर पहुँच जाओगे यहाँ से भी, ठीक है। और जो टॉप लेवल कंपनीज है वो B C M C A की भी काफ़ी डिमांड है। अच्छा, इसके बाद देखो ये चीज़ शायद बहुत बच्चे नहीं जानते हैं, डोइक ओ ए बी सी क्या लेवल होता है, ठीक है। जो बच्चे यार प्रॉपर B C M C A नहीं कर पाते हैं, जिनको B C M C A में एडमिशन नहीं हो पाता है कॉलेज में, तो वो डोइक के थ्रू कर सकते हैं। जो डोइक ओ ए बी लेवल होता है, डोइक का जो बी लेवल होता है वो तुम्हारा एमसीए के बराबर होता है। डोएक का बी लेवल हो गया तुम्हारा एमसीए के बराबर। तो तुम्हारे एरिया में अगर डोएक का इंस्टीट्यूट है कोई प्रॉपर, एक प्रॉपर गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू है, गवर्नमेंट का है ये, तो तुम इसके बारे में थोड़ा सा गूगल कर लेना, डिटेल तुम्हें मिल जाएगा। डिप्लोमा कोर्सेज यार बहुत सारे, तुम एकेडमिक्स में उतने स्ट्रांग नहीं हो, बहुत ज़्यादा लंबी दूर तक पढ़ाई नहीं करना चाहते हो, फटाफट तुम्हें थोड़ा सा पढ़ के कोई जॉब चाहिए तो तुम डिप्लोमा कोर्स बहुत सारे हैं। कंप्यूटर कोर्स वही, <clears throat> ये तो प्रॉपर बीसीए एमसीए हो गया, तुम प्रॉपर बीसीए एमसीए नहीं करना चाहते हो, कोई सिर्फ कंप्यूटर कोर्स कंप्यूटर कोर्स करना चाहते हो तो यार अब देखो तुम्हारे पास पूरा वर्ल्ड खुला हुआ है। आने वाले समय में यार डिग्री की उतनी ज़्यादा वैल्यू नहीं रहेगी कि तुम्हें बीटेक एमटेक होना चाहिए। अगर तुम्हारे पास नॉलेज है तो कोई मैटर नहीं करता है, अगर तुम आर्ट्स हो, कॉमर्स हो, साइंस से सब वैल्यू खत्म हो जाएगी आने वाले समय में, ठीक है। अगर तुम्हारे पास नॉलेज है तो बच्चा वही बच्चा आगे बढ़ेगा जिसके पास नॉलेज है। तो अब देखो अगर कंप्यूटर कोर्स करना चाहते हो, तुमने बीकॉम ले तो लिया, आ, ये कॉमर्स में चले तो गए, लेकिन उतना कॉमर्स में इंटरेस्ट नहीं आ रहा, तुम्हारा इंटरेस्ट अगर कंप्यूटर में है, ठीक है, तो तुम्हारे पास साइड से तुम यार इतने सारे कोर्सेज है, बहुत सारे इंस्टीट्यूट्स हैं जो अलग से करवाते हैं, पूरा इंटरनेट में यार भरा हुआ है। मतलब अगर तुम्हें ये सब कंप्यूटर में इंटरेस्ट है तो तुम्हें कहीं कोई ट्यूशन की ज़रूरत नहीं है, भरे हुए हैं रिसोर्सेज फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। तो कंप्यूटर में यार बहुत सारा एक हार्डवेयर अपने आप में, मैंने ऊपर में बस हेडिंग लिखा है, अब हार्डवेयर के अंदर बहुत डिटेल है, तुम इसके अंदर डिटेल बहुत सारे कोर्सेज है हार्डवेयर के अंदर, नेटवर्किंग के अंदर बहुत सारे कोर्सेज है, मैंने ऊपर बस हेडिंग हेडिंग लिख रखा है, इसके अंदर डिटेल में जाओगे तो ये अपने आप में एक एक दुनिया है पूरी, ठीक है। सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में जा सकते हो, ऐसा नहीं कि जो बंदा साइंस लिया है केवल वही कर सकता है, ठीक है। साइंस में यार फिजिक्स केमिस्ट्री की कोई जरूरत नहीं होती सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में, कोई भी बंदा सॉफ्टवेयर डेवलप कर सकता है। और आज से अगर अभी प्रेजेंट सिनारियो की हम बात करें तो सॉफ्टवेयर डेवलप करना यार एकदम बहुत ईजी हो गया। अभी जो ऐसे ऐसे सॉफ्टवेयर आ रहे हैं हमारे पास, ऐसे ऐसे टूल्स आ गए हैं कि सॉफ्टवेयर डेवलप करना कोई बहुत रॉकेट साइंस वाली बात नहीं है। हाँ, आज से अगर हम 10-20 साल पीछे चले जाएं तो बहुत एक बड़ी बात हुई, अरे ये बंदा सॉफ्टवेयर डेवलपर इंजीनियर, अभी ऐसी कोई बात नहीं है, ठीक है। तो सॉफ्टवेयर सीखना भी बहुत आसान है, डेवलप करना भी बहुत आसान है। हजारों लैंग्वेज है यार हमारे पास, C sharp, C, C plus plus, dot net, Java, मतलब भरा हुआ यार, भर गया है और कोई भी बच्चा कर सकता है। एंड्रॉयड डेवलपमेंट है, डेटाबेस है, बहुत सारे डेटाबेस, तुम डेटाबेस डेवलपर बन सकते हो, वेब डिजाइनिंग जा सकते हो। इससे अब हर एक के अंदर जितने मैंने यहाँ नाम लिख रखे हैं सबके अंदर बहुत सारे सॉफ्टवेयर, तुम्हें वो सारे सॉफ्टवेयर पढ़ने पड़ेंगे। ग्राफिक्स डिजाइनिंग कर सकते हो यार, जिसका जब फ्यूचर में ये ग्राफिक्स डिजाइनिंग का और वीडियो एडिटिंग का जबरदस्त डिमांड है, क्योंकि देखो हर जगह आज की डेट में हर बंदा एक यूट्यूब पे अपना चैनल स्टार्ट कर रहा है, हर कोई यूट्यूब बना रहा है, तो हर हर किसी को जो बंदा थोड़ा सा आगे बढ़ गया उसके पास इतना टाइम नहीं कि वो अपनी वीडियो खुद एडिट कर सके, तो हर पर्सन को जो थोड़ा सा यूट्यूब में एक आगे बढ़ गया उस पर्सन को एक पर्सन चाहिए जो उसकी वीडियो एडिट कर सके, उसके लिए थंबनेल ये सब बना सके, उसको अपलोड कर सके। तो भैया हर जगह इस ग्राफिक्स डिजाइनिंग का और वीडियो एडिटिंग का बहुत ज़बरदस्त डिमांड है। तो तुम एकेडमिक्स में इतने स्ट्रांग नहीं हो, मन नहीं लगता, तो तुम यार साइड से ये सब चीज़ की पढ़ाई कर सकते हो। यूट्यूब में भरे हुए यार इसके ट्यूटोरियल भरे हुए हैं। एनिमेशन लाइन में जा सकते हो, वीएफएक्स में जा सकते हो, डिजिटल मार्केटिंग जो भी बूम पे है ये वाला सेक्टर सबसे ज़बरदस्त।
ठीक है। बीटेक वाले को जो इस साल पास आउट हुए हैं उनको नौकरी मिले या ना मिले, लेकिन डिजिटल मार्केटिंग का कोई एक्सपर्ट बंदा है तो यार उसके लिए नौकरी उसको उसको सोचने की जरूरत नहीं है। फिर सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, ठीक है, साइबर सिक्योरिटी फ्यूचर इसी का है यार। साइबर सिक्योरिटी फ्यूचर में इतने ज़्यादा क्राइम बढ़ने वाले हैं जो कि मतलब साइबर सिक्योरिटी की बहुत ज़्यादा डिमांड बढ़ जाएगी। फिर डेटा साइंस, अभी ये सब एथिकल हैकिंग तुम नाम सुन रहे होगे हर जगह, तो यार अनलिमिटेड कोर्सेज है कंप्यूटर में और कोई भी बंदा कर सकता है, आर्ट्स कॉमर्स साइंस वाला, कोई फर्क नहीं पड़ता है कि तुमने साइंस लिए, ठीक है। तो फिजिक्स केमिस्ट्री में तुम्हारा इंटरेस्ट नहीं है तो इसका ये मतलब नहीं है यार कि तुम्हारे रास्ते खत्म हो गए। तुम कंप्यूटर वर्ल्ड सबके लिए खुला हुआ है और वो कोई डिग्री विग्री नहीं मांगता, नॉलेज है तो तुम आगे बढ़ जाओगे, तुम्हें कोई माइका लाल नहीं रोक सकता है, ठीक है। इसी के साथ इस वीडियो को खत्म करते हैं। और अगर यार अब एक एक के बारे में डिटेल में बताना पॉसिबल नहीं, गूगल करोगे यार, आज के बच्चे यार तुम लोग इतने एक्सपर्ट हो, गूगल एक एक के बारे में तुम्हें भर भर के नॉलेज मिलेगी। मैंने एक छोटे से पेपर में इसको समराइज करने की कोशिश की कि क्या क्या ऑप्शंस हो सकते हैं, ठीक है। चलो बाय बाय। कुछ अगर काम का लगा तो यार कमेंट करके बता देना, ठीक है। और जो भी तुम्हारी फ्यूचर में और कुछ चाहते हो तो बता देना यार, ट्राई करेंगे उसके ऊपर भी वीडियो बनाने के लिए। चलो बाय बाय।